प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम Kaksha 9 Math chapter number 2A polynomials के बारे में अध्ययन करेंगे, जिसमें क्वेश्चन नंबर वन है बहुपद y cube minus y plus y square minus करणी दो का अवरोही क्रम। अवरोही क्रम का मतलब होता है यहाँ पर यानी डिसेंडिंग ऑर्डर, अर्थात जो उसकी पावर यानी डिग्री होगी, घात होगा, वह घटते हुए क्रम में होना चाहिए, पावर डिसेंडिंग ऑर्डर में होना चाहिए। तो सबसे पहला यानी मैक्सिमम पावर को पहले लिखेंगे तो वाई क्यूब हमारा बनेगा डिसेंडिंग ऑर्डर में। अगर हम बनाते हैं तो वाई क्यूब बन जाएगा, इसके बाद बनेगा वाई स्क्वायर, फिर वन पावर वाला बनेगा, फिर माइनस रूट में टू बनेगा। तो y cube plus y square minus y minus root में टू हमारा थ्री नंबर सही है। करेक्ट ऑप्शन इसमें चुनना था। दूसरा क्वेश्चन है कि बहुपद x square plus two x square plus three x plus seven x power four plus x cube plus one का आरोही क्रम यानी ascending order, A S C E N D I N G, ascending order में इसको बनाना है। असेंडिंग ऑर्डर का मतलब हो गया कि पावर बढ़ते हुए क्रम में हो, तो सबसे कम पावर वाला पहले होगा, तो सबसे कम पावर वाला वन पहले आएगा और वन हमारा यहाँ है, फिर यहाँ है। तो उसके बाद वन पावर चाहिए तो वन पावर, फिर टू पावर, फिर थ्री पावर, फिर फोर पावर, फिर फाइव पावर, तो यही हमारा बनेगा आरोही क्रम यानी डिग्री ऑफ आरोही क्रम यानी असेंडिंग ऑर्डर। तो पहला वाला सही होगा। थ्री नंबर है निम्नलिखित में बहुपद नहीं है। तो यहाँ पर घात हमारा चूँकि बटे के रूप में नहीं है तो ये बहुपद है। फिर अगला है ये भी बहुपद है, इसमें हमारा करणी में अक्ष चला गया तो यही हमारा बहुपद नहीं है, और पूछा था कौन सा बहुपद नहीं है, तो यही हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो जिसमें चर की घात या तो बटे के रूप में हो या तो दशमलव के रूप में हो घात, वह हमारा बहुपद नहीं कहलाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित फलनों में कौन कौन से बहुपद हैं? तो पहला हमारा बहुपद है, क्योंकि इसमें कहीं x हमारा रूट के अंदर नहीं गया है, न ही x की पावर बटे के रूप में है, तो ये भी बहुपद है। लेकिन यहाँ हम आएंगे तो x की पावर ये ऊपर जाएगा तो माइनस वन आएगा, और जब x की पावर बटे के रूप में या माइनस वन के रूप में हो तो बहुपद नहीं होगा, तो ये बहुपद नहीं है। इसमें रूट में x है अर्थात x power one by two होगा, और x की पावर अगर बटे के रूप में है तो वो भी बहुपद नहीं है। अगला यहाँ आएंगे तो one upon x power two है, ऊपर जाएगा तो x पावर माइनस टू हो जाएगा, यहाँ भी पावर माइनस में आ गया तो ये भी बहुपद नहीं है। अगला है नेक्स्ट, इसमें कहीं x की पावर न तो माइनस और न ही बटे के रूप में है तो ये भी बहुपद है। नेक्स्ट है हमारा कि अगला आ जाएंगे तो इसमें दिया है x square plus two by three x plus six, तो x की पावर बटे के रूप में नहीं होनी चाहिए, गुणांक यानी कोफिशिएंट हो सकता है तो ये भी बहुपद है। इसमें आ जाएंगे तो कहीं भी पावर x की न तो माइनस है न तो कणी है तो ये भी बहुपद है। इसमें आएंगे तो x प्लस फाइव का होल स्क्वायर, इसमें भी कहीं x की पावर माइनस या कणी नहीं है तो ये भी बहुपद है। Thanks for watching. इस तरह के और वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।